शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। पारडी में रविवार को हुई अपराधी बाल्या वंजारी की हत्या के मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए आरोपियों में मेहर मार्केट पारडी निवासी नरेंद्र गणपतराव मेहर उम्र 55 और रवि गणपतराव मेहर उम्र 50 का समावेश है। न्यायालय ने उन्हें चार दिन की पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। जानकारी के अनुसार घूरने के कारण बाल्या ने नरेंद्र को थप्पड़ मारा था। दोबारा वह विवाद करने के लिए मेहर मार्केट में पहुंचा था। वहां विवाद होते ही नरेंद्र और रवि ने लाठी और पत्थर से वार कर उसे मौत के घाट उतार दिया। मिली जानकारी के अनुसार मेहर और बाल्या की छह महीने से रंजिश चल रही थी। पारडी परिसर में मेहर परिवार का बड़ा दबदबा है। वहीं बाल्या पूरे इलाके में अपना वर्चस्व बनाने के लिए आए दिन किसी न किसी से मारपीट और गाली गलौज करता था, लेकिन मेहर परिवार पर उसका जोर नहीं चलता था, इसलिए वह लगातार उनसे विवाद करने के कारण ढूंढता था। छह महीने पहले भी उसने नरेंद्र के साथ विवाद किया था। रविवार की सुबह भी ऐसा ही हुआ। बाल्या मेहर मार्केट पहुंचा, तब नरेंद्र वहीं मौजूद था। नरेंद्र द्वारा घूर कर देखे जाने पर बाल्या ने विवाद शुरू किया। उन्हें एक थप्पड़ भी मार दिया। इस बात से नरेंद्र आग बबूला था, लेकिन परिवार की चिंता होने के कारण विवाद नहीं किया। शाम पाँच बजे के दौरान बाल्या दोबारा उनसे विवाद करने आया तो नरेंद्र ने लाठी उठाकर सिर पर मार दी। रवि भी पास ही बैठा था, उसने भी पत्थर उठाकर बाल्या के सिर पर वार किया। दोनों भाइयों ने मिलकर बाल्या को मौत के घाट उतार दिया। नरेंद्र को पारडी पुलिस और रवि को क्राइम ब्रांच की यूनिट पाँच ने हिरासत में लिया। सोमवार को उन्हें न्यायालय में पेश किया गया। अदालत ने उन्हें चार दिन की पुलिस हिरासत की मंजूरी दी है। मामले की जांच जारी है। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट INBCN NEWS.